पौराणिक ग्रंथों में उल्लेख मिलता है कि भगवान भोलेनाथ ने काशी का निर्माण स्वयं किया था और वही इस दिव्य क्षेत्र के अधिष्ठाता देवता भी हैं। शिव पुराण इस सत्य को प्रमाणित करता है कि महाप्रलय काल में केवल सदब्रह्म की सत्ता थी। सदा शिव का प्राकट्य उसी निर्गुण और निराकार ब्रह्म से हुआ। स्वस्वरूप भूता शिव से शक्ति का प्रकटीकरण हुआ और शिव और शक्ति द्वारा जिस लोक का निर्माण हुआ वह काशी ही है। शायद इसीलिए प्रमाणिक रूप से ऐसा माना जाता है कि काशी पृथ्वी पर नहीं है, यह स्वयं में एक लोक है जिसके भार को स्वयं शिव ने अपने त्रिशूल पर उठा रखा है। ब्रह्म पुराण में वर्णित माँ गंगा की सातवीं धारा के किनारे बसे काशी में स्थापित द्वादश सूर्य मंदिरों और उनके भीतर स्थापित विग्रहों का अपना विशेष महत्व है, जिनके दर्शन और पूजन से प्राणी तमाम तरह के दैहिक, दैविक और भौतिक संकटों से मुक्ति पा जाता है। आज हम आपको ऐसे ही भगवान भास्कर के द्रुपदादित्य सूर्य मंदिर और उसके महत्व की जानकारी देंगे। यह मंदिर काशी में विश्वेश्वर मंदिर के निकट अक्षयवट में स्थित है। पौराणिक कथाओं के अनुसार जब पांडव वन गमन कर रहे थे तो उनके कष्ट को देखकर द्रौपदी बहुत दुखी हुई और वे काशी पहुंची, जहां उन्होंने भगवान भास्कर को प्रसन्न करने के लिए बड़ा कठिन तप शुरू किया, जिनके तप से प्रसन्न भगवान भास्कर प्रकट हुए और उन्होंने द्रौपदी को अक्षय पात्र दिया और भगवान शिव के एक वरदान रहस्य की जानकारी भी द्रौपदी को दी। जो व्यक्ति बाबा विश्वेश्वर के दर्शन के पहले सूर्य उपासना करेगा तो उसके जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाएंगे और ऐसे व्यक्ति को कभी भी भूख की पीड़ा नहीं सहनी पड़ेगी। द्रौपदी के तप से काशी के इसी स्थान पर सूर्य नारायण प्रकट हुए थे, इसलिए इन्हें द्रुपदादित्य नाम से जाना जाता है, जहां रविवार के दिन दर्शन पूजन करने वालों की भारी भीड़ जमा होती है। अगले सूर्य मंदिर की जानकारी हम अपने सीरियल काशी रहस्य के तहत अगले वीडियो में देंगे। जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।